मेरे प्यारे दोस्तों, जय श्री राम। आज की वीडियो में बात करेंगे अप्रैल 2023 वालों का Result कब तक आ रहा है। आज समझाता हूँ मैं आपको। देखिए, आपके बहुत सारे क्वेरी आ चुके हैं अभी तक। एक्चुअली जैसा कि आपको पता है कि 8 मई को जो है एग्ज़ाम फाइनल ख़त्म हो चुके हैं और 8 मई से जो है जब फाइनल एग्ज़ाम ख़त्म हो गया तो इसके बाद जो है आपके Result आने का टाइम कितना बनता है ज़रा समझते हैं। Result आने का टाइम जो होता है NIOS की तरफ से, वो एक जो टाइम है वो है 45 डेज़ का। 45 डेज़ जो है NIOS टाइम लेती है आपके Result को डिक्लेयर करने में। तो इस हिसाब से अगर हमें देखा जाए तो 8 मई से लेके आपका जो है 8 जून, ये आपका जो है 30 डेज़ हो गया। और इसके आगे जो है इसमें हम अगर फिर जो है आपका बचा कितना 15 डेज़ लमसम, तो इसको हम आगे करेंगे, आगे लेके जाते हैं तो ये आपका जो है 23 जून जो है आपका निकल के जाता है। 23 जून तक जो है आपका Result जो है उस तरीके से आना चाहिए, ठीक। लेकिन जो 45 डेज होता है वो एक एग्रीगेट होता है, यानी कि 45 दिनों तक जो है यानी आपको वेट करना है और इसके अंदर में ही आपके Result आएंगे। तो यानी कि आपका Result जो है, आज मैं आपके लिए वीडियो शूट कर रहा हूँ, Result आपका बस बहुत ही जल्द है, यानी कि आप ये समझ लीजिए कि 15 जून तक जो है आपका Result आपको मिल जाएगा। 15 से बहुत लेट तो 20, यानी कि आपका 15 से 20 के बीच में जो है आपका Result डिक्लेयर हो जाएगा। वैसे आपको कुछ बातें ध्यान रखनी है। होता क्या है कि NIOS में कुछ ऐसी भी बातें आ जाती हैं कि इनका क्या है कि जब Result डिक्लेयर होता है तो उस टाइम क्या है कि इनकी जो साइट है वो साइट जो है बहुत ज़्यादा ट्रैफिक बढ़ जाती है। तो Result के टाइम पे आपको Result निकालने में एरर की प्रॉब्लम आ सकती है। तो आप परेशान ना हो, आप ज़रा कुछ समय रुकें और उसके आगे जो है आप अपना Result चेक करेंगे तो आपको मिल जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको आज की वीडियो में जानकारी मिल गई। कमेंट ज़रूर करना और कोई भी समस्या है आपकी, आप Consultation चाहते हैं Membership से ज़रूर जुड़िए। अधिक जानकारी के लिए मुझे व्हाट्सअप कर लीजिएगा। नए हैं चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना है, इसको शेयर कर दो। Thanks for watching. जय श्री राम।